Hello parents, dear parents, welcome my channel Parents Help. My dear parents, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। डियर पेरेंट्स, आज हम Nutmeg के बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ, nutmeg jaiphal जो कि हम अपने बच्चों को देते हैं जब उनको सर्दी खांसी जुकाम हो जाता है तो उसमें जो nutmeg है बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है बच्चों के हेल्थ के लिए। जी हाँ, तो देखिए जो nutmeg के बारे में मैं आपको बहुत सारी ऐसी चीज़ें बताऊँगी जो कि हम अगर गलत तरीके से अपने बच्चे को देते हैं तो वो आपके बच्चे को नुकसान कर सकता है। हम आज के इस Video में बात करने वाले हैं कि 0 से 6 मंथ तक के बेबी को हम किस तरीके से दे सकते हैं और, अ, 6 मंथ से ऑनवर्ड हम अपने बच्चे को किस तरीके से, अ, जो nutmeg है, jaiphal है, वो आपको देना है, कितनी मात्रा में देना है, कैसे देना है, कब नहीं देना है, वो सारी चीज़ें मैं आज आपको इस Video में बताने वाली हूँ। क्योंकि देखिए हम क्या करते हैं, जैसे ही बच्चे को सर्दी खांसी हो गई तो हम जो, अ, घरेलू उपाय हैं, होम रेमेडीज़ है, सबसे पहले हम उनको अपने बच्चे के ऊपर अप्लाई करते हैं जिससे कि उनको आराम मिल जाता है। और ह-, मैं यही आपको बताना चाहूँगी कि अगर आपके बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम है तो देसी ही इलाज अपने बच्चे को करें तो ज़्यादा बेटर रहता है, स्पेशली छोटे बच्चों को। तो उससे बच्चे की जो हेल्थ इश्यूज़ हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ते नहीं हैं, बच्चे को बहुत ज़्यादा, अ, आराम मिल जाता है। तो jaiphal के बारे में कुछ ऐसी ऐसी बेसिक बातें जो कि हमें मालूम नहीं होती और हम गलत तरीके से अपने बच्चे को देते हैं और वो फ़ायदा करने की जगह वो बच्चे को नुकसान कर सकता है। तो बीइंग अ मदर आपको किस तरीके से अपने बच्चे को jaiphal देना है और कैसे नहीं देना है वो बात आप जान लीजिए। बहुत आपके लिए ये फ़ायदेमंद होने वाली है Video, तो प्लीज़ Video को एंड तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं कि हम jaiphal क्या डेली अपने बच्चे को दे सकते हैं, कैसे देना होता है। तो देखिए jaiphal हम अपने बच्चे को डेली दे सकते हैं, लेकिन उसकी जो मात्रा है वो कम रखनी है। दूसरी बात, अगर आप अपने बच्चे को jaiphal दे रहे हैं तो आप उसको डायरेक्ट jaiphal ना दें, किसी भी चीज़ में आप मिलाकर अपने बच्चे को jaiphal देंगे तो उससे वो नुकसान नहीं करेगा, साथ ही साथ वो बच्चे के लिए यूज़फुल भी रहेगा। तो हमेशा ये बात ध्यान रखनी है कि jaiphal आप दे रहे हो तो बच्चे को किसी भी चीज़ में, लाइक, अ, बच्चे को जो आप मिल्क दे रहे हो उसमें घिसकर आप मिलाकर दे दीजिए, बच्चे की जो जन्म घुटी आप अपने बच्चे को दे रहे हो उसमें आप दे दीजिए। अगर बच्चा आपका 1 ईयर प्लस का है तो आप हनी मिलाकर अपने बच्चे को दे सकते हैं, घी में मिलाकर आप अपने बच्चे को दे सकती हैं, हल्दी मिलाकर आप अपने बच्चे को, अ, दे सकती हैं। तो इस तरीके से आप, अ, अपने बच्चे को jaiphal दे सकते हैं। लेकिन जब भी आप अपने बच्चे को jaiphal दे रही हैं तो खाली आपको नहीं देना, तो अगर आप खाली दोगे तो वो आपके बच्चे को थोड़ा एलर्जी कर सकता है और भी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो किस किस तरीके से, अ, आपको jaiphal देना है वो भी, अ, जो मैंने अभी बताया वो आपको वैसे ही देना है। किसी भी, अ, बच्चे के जो खाने के फूड आइटम्स हैं, बच्चे का दूध है, उनमें आप मिलाकर दीजिए, डायरेक्ट आप मत दीजिए। अब हम बात करते हैं कि जायफल की जो बेनिफिट हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। अगर आपके बच्चे का पेट ख़राब है, ग्रीन पॉटी के इश्यूज़ हैं बच्चे का, बच्चे को पॉटी ठीक से नहीं आ रही है, बच्चे को पेट में दर्द है, बच्चे को सर्दी है, कफ है, ठीक है, तो सर्दी खांसी में तो ये बहुत फ़ायदा करता है। बच्चे की पसलियाँ चल रही हैं, तो इन सब चीज़ों में आप अपने बच्चे को जायफल दे सकते हैं, ये बहुत आरामदायक रहता है। सर्दियों में तो आप इसे हमेशा अपने घर में रखिए, तो ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। अब हम बात करेंगे जीरो से सिक्स मंथ तक के बेबी को हम जायफल कैसे दे सकते हैं और कितनी मात्रा में देना है। तो देखिए, जो जीरो से सिक्स मंथ तक के बेबी हैं उनको आपको जायफल कोशिश करें कि आप उनको खिलाएं नहीं, आप उनके जो बॉडी पार्ट्स होते हैं उनके ऊपर जो एक्सटर्नल बॉडी पार्ट्स हैं उन पर आप उनको अप्लाई कर दीजिए। जैसे आप जायफल को घिस सकती हैं, घिसने के बाद आप जायफल को घी में, जो देसी घी होता है, जायफल को घिस के देसी घी में आप बच्चे के माथे पर ये सेंटर एरिया पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बच्चे की जो चेस्ट है और बच्चे की जो नेक है, इस एरिया में आप बच्चे के उसको अप्लाई कर सकते हैं। अच्छे तरीके से उसे घिसिए, घी में अच्छे से उसका पेस्ट बनाइए, देन उसके आप बॉडी पार्ट पर अप्लाई कर सकते हैं। तो बच्चे की जो कफिंग है, जो पसली चल रही है, सर्दी खांसी जुकाम है, उसमें बच्चे को बहुत आराम मिलेगा। तो जीरो से सिक्स मंथ तक के बेबी को आपको खिलाना नहीं है, उसके आपके बॉडी पार्ट्स पे लगाना है। सेम ऐसे आप बच्चे के जो फुट हैं, पैर हैं, उनके तलवे पर आप उनको लगा सकती हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं सिक्स मंथ ऑनवर्ड बच्चे की कि छः महीने से प्लस का बच्चा उसको आप कैसे दे सकती हैं। तो जायफल आप बच्चे को दूध में मिला के दे सकती हैं, ठीक है। जो भी बच्चा दूध पी रहा है उसमें आप अपने बच्चे को मिला कर दे दीजिए, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं देना। जीरो पॉइंट थ्री एम एल से लेकर आपको पॉइंट फाइव एम एल तक अपने बच्चे को दे देना है, इससे ज़्यादा आपको नहीं देना। उसे आपको दूध में मिला के दे देना है। बच्चे की जो जन्म घुट्टी है उसमें आप मिला के दे सकती हैं, ठीक है। और बच्चे को हनी में मिला के दे सकती हैं, लेकिन बहुत छोटा बच्चा है तो एक साल से छोटे बच्चे को तो हनी देना ही नहीं है, तो उसको आपको नहीं देना। तो आप अपने जो ब्रेस्ट मिल्क है उसमें मिलाकर आप अपने बच्चे को दे सकती हैं, बहुत आराम मिल जाएगा। पॉइंट फाइव एम एल तक ही आपको देना, इससे ज़्यादा नहीं देना। दिन में आप एक बार दे दीजिए और एक बार आप बच्चे के शरीर पर लगा दीजिए, तो बहुत फ़ायदा करेगा, बहुत आरामदायक रहेगा, ठीक है। आपको किन सिचुएशन में nutmeg अपने बच्चे को नहीं देना? देखिए, जब आपके बच्चे को उल्टी बहुत ज़्यादा हो रही है, ठीक है, बहुत ज़्यादा वॉमिट कर रहा है, तब नहीं देना। दूसरा, आपके बच्चे को मरोड़ है, पेट में दर्द है, तब आपको नहीं देना। या बच्चे को बहुत ज़्यादा जैसे एलर्जी कुछ शरीर में हो रही है, तब नहीं देना। एक बात और आपको ध्यान रखनी है, जैसे आपने अपने बच्चे को जायफल खिलाया, जायफल खिलाने के बाद आपको ऐसा लग रहा है कि बच्चे को एलर्जी हो रही है, दाने निकल आए हैं, खुजली हो रही है, बच्चा बहुत डिस्टर्ब है, बेचैन है, नींद नहीं आ रही है, बच्चा हेड बैगिंग कर रहा है, हाथ पैर पटक रहा है, तो आपको नहीं देना है, ठीक है। अगर इस तरीके की बच्चे को प्रॉब्लम हो रही है जायफल खिलाने के बाद, तब आपको ये नहीं देना। वैसे 99% ये बच्चे को फ़ायदा ही करता है किसी प्रकार, क्योंकि ये देसी है, होम रेमेडी है, ये बच्चों को नुकसान नहीं करती, तो आप दे सकती है। लेकिन आपको लग रहा है कि खिलाने के बाद बच्चा बहुत डिस्कम्फर्ट फील करता है, अच्छा अच्छा फील नहीं होता, तब आपको उस सिचुएशन में अपने बच्चे को जायफल नहीं देना है। डियर मॉमीज़, यहाँ पर मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगी। देखिए, कुछ मॉमीज़, कुछ पेरेंट्स ऐसे होते हैं जिनको नहीं मालूम होता कि हमें अपने बच्चे को जायफल कब देना है, कब नहीं देना है, कैसे कैसे देना है। घर में आपको बहुत सारे लोग आपको ये सजेस्ट करने वाले मिल जाएंगे कि आपका अगर तीन या चार महीने का बच्चा है, चार पाँच महीने का बच्चा है, तो आपको फोर्सली कहा जाएगा कि नहीं दे दो, कुछ नहीं होगा, ठीक है, दे दो, हम तो देते आए हैं, हमारे बच्चों को तो कुछ नहीं हुआ। इस तरीके के एडवाइस आपको आपके घर में मिल सकती है, आपके इन लॉज से, आपकी मदर इन लॉज से, जो कि पूरी तरीके से इस चीज़ को नहीं जानती हैं कि आपने अगर बहुत छोटे बच्चे को जायफल खिला दिया और आपने सही क्वांटिटी में नहीं लिया, सही मेथड से आपने अपने बच्चे को नहीं खिलाया, तो बच्चे को सीवियर एलर्जी, बच्चे को पेट में अल्सर, मुंह में ब्लिस्टर्स, बहुत सारी प्रॉब्लम आपके बच्चे को हो सकती है, क्योंकि इसकी जो तासीर होती है वो गर्म होती है। इसलिए बड़े ध्यान से सोच समझकर अपने बच्चे को आप जायफल खिलाएं। जायफल के बहुत सारे बेनिफिट होते हैं। देखिए, अगर आपके बच्चे को भूख नहीं लग रही है, ठीक है, आपका बच्चा बहुत पतला है, उसको भूख नहीं लगती है, प्रॉपर तरीके से वो दूध नहीं पीता, तब आप ऐसी सिचुएशन में आप अपने बच्चे को nutmeg घिसकर दूध में मिलाकर डेली दे सकती हैं। बच्चे की भूख बढ़ेगी, बच्चे का पाचन सही रहेगा, कब्ज ख़त्म हो जाएगी और बहुत सारी चीज़ों में बच्चे को आराम मिलेगा। इसके साथ ही अगर आपका बच्चा बहुत दिन से पॉटी नहीं कर रहा, तब भी आप अपने बच्चे को nutmeg घिसकर दूध में मिलाकर दे सकती हैं, तो बच्चे का पेट भी सही रहता है, बच्चे को भूख भी लगती है, बच्चे की जो सर्दी खांसी लगी रहती है वो भी एकदम जड़ से ख़त्म हो जाती है। गले में खर-खर की आवाज़ आ रही है, बच्चे को सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है, तो nutmeg अगर आप बच्चे को घिसकर घी में लगाकर अच्छे से उसकी मसाज कर रहे हो, लगा रहे हो चेस्ट पे, तो उसमें जो खर-खर की सर-सर की आवाज़ आती है वो बिल्कुल बंद हो जाएगी। तो सही तरीके से आप अपने बच्चे को nutmeg दीजिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत छोटे बच्चे को आपको ये नहीं देना, केवल उसके अपर पार्ट्स जो एक्सटर्नल बॉडी पार्ट्स होते हैं वहीं पर आप उसको लगा सकते हैं। तो my dear mommies, my dear parents, बस यही आपको बात ध्यान में रखनी है कि गलत तरीके से गलत अमाउंट में आपको अपने बच्चे को जायफल नहीं देना, फ़ायदे की जगह ये आपके बच्चे को नुकसान कर सकता है। इसलिए आपको ये मालूम होना चाहिए कितना देना है, कैसे लगाना है और कब देना है। तो my dear mommies, I hope ये Video आपके लिए यूज़फुल हो और अगर आपको ये Video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस Video को जितना हो सकता है लाइक शेयर करें और अपने प्यारे प्यारे कमेंट नीचे करते रहें। अगर ये Video आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ ज़रूर लाइक करिएगा और हाँ, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपके लिए लेकर आती रहूँगी। Thank you, नमस्ते।